तो हिमाचल की एक ट्रेडिशनल डिश है जिसको बोला जाता है छाछा और ये बनता है गलगल से। तो ये है गलगल का पेड़। की जो तासीर है वो गर्म होती है, इसलिए ठंड में इसको ज़्यादा खाया जाता है। हर घर में, हर गांव में बनाया जाता है इसका छाछा। सभी हिमाचली इसको बड़े चाव से खाते हैं। तो इसको छाछा, खट्टा, धुपनी बोला जाता है। तो सबसे पहले इसका छिलका निकालना होता है और उसके बाद कर लिए जाते हैं इसके छोटे छोटे पीस। तो सफाई का बिल्कुल बढ़िया से ध्यान रखा जाता है और इसको बनाने से पहले हाथों को अच्छे से धोया जाता है। तो नंगे हाथों से इसको बनाना पड़ता है क्योंकि या तो फिर ग्लव्स भी लगा सकते हैं। तो इसको काट लिया जाता है छोटे छोटे टुकड़ों में पहले, फिर इसमें धनिया वगैरह मिलाया जाता है, शक्कर मिलाई जाती है और साथ में नमक और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें मिर्च मिलाई जाती है। हरी मिर्च भी मिला सकते हैं, लाल मिर्च भी मिला सकते हैं। तो छाछा जो है वो छोलंग और गलगल से बनाया जाता है। तो बहुत ज़्यादा जूसी हो अगर गलगल तो उसका जो जूस है वो साइड में निकाल लिया जाता है किसी दूसरे बर्तन में। हाँ, इसमें जूस चाहिए पर बहुत ज़्यादा एक्सेस नहीं चाहिए, तो ये ज़्यादा जूसी गलगल नहीं था। तो कुचल कुचल कर जितना रस चाहिए था उतना इसका कुचल लिया गया है और ये देखिए इसमें रस जो है साइड में आ गया है। तो इस तरह से इसको कुचलना पड़ता है। तो कई जगह में क्या किया जाता है हिमाचल में, जो धनिया है, हरा धनिया, वो ग्राइंड करके डाला जाता है। तो बस इसमें मसाले जो है अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। तो मीठा इसमें शक्कर डाली जाती है, गुड़ भी डाल सकते हैं। अगर ये सारी चीज़ें नहीं हो तो चीनी भी इसमें डाली जाती है। तो बस अब इसके बाद दी जाती है इसमें धुपनी। तो उसके लिए देखिए कोयले इसमें डाले गए हैं और उसके ऊपर डाला जाता है मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। उसका धुआं जो है दिया जाता है और ऊपर से इसको बंद कर लिया जाता है दो तीन मिनट के लिए। इसका जो टेस्ट है ना सच में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है, खट्टा मीठा टेस्ट, और सेहत के लिए भी ये ठीक माना जाता है क्योंकि इसकी जो तासीर है वो गर्म होती है और पाचन तंत्र भी ये मजबूत बनाता है। तो बस अब ये तैयार हो गया है छाछा सर्व करने के लिए। और ठंड के दिनों में खासकर जनवरी, दिसंबर, फरवरी के महीनों में इसको खाया जाता है। गर्मी में इसको कम खाया जाता है और इसका अचार भी बहुत ही टेस्टी बनता है।